हे गाइस, मैं हूं KKZ और आप देख रहे हैं हमारा channel KKZ N I T N technicals. तो आज हम ms dos के ms dos में कुछ हम कोई पॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे। आज हम बेसिकली देखेंगे एडिट कमांड के बारे में, ठीक है। तो हम पहले CMD ओपन कर लेते हैं। आपको सर्च बार में जाके CMD टाइप करना है और आपको फिर यहाँ पर कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा, उसके ऊपर आप क्लिक कर लें, ठीक है। तो एडिट कमांड को जानने से पहले मैं एक चीज़ आपको बता रहा हूँ कि हम मेरे सिस्टम में 64 बीट का ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है, आपको मैं दिखा रहा हूँ। 64 बीट का ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है, जबकि एडिट कमांड जो होता है 64 बीट के वर्जन को सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है। तो 64 बीट का वर्जन सपोर्ट नहीं करता है, तो उसके लिए हम लोग नोटपैड का यूज़ करते हैं। तो एडिट कमांड में मैं आपको बता दे रहा हूँ क्या होता है, ठीक है। आ, सबसे पहले तो आपको एडिट कमांड आपका यूज़ क्यों होता है मैं बता दे रहा हूँ। एडिट कमांड जो है वो आपका बेसिकली अपने जो भी टेक्स्ट फाइल आपने क्रिएट किया हुआ है उसको एडिट करने के लिए यूज़ होता है, ठीक है। एडिट कमांड कुछ नहीं होता, जब आप एडिट कमांड का यूज़ करोगे तो आपको आपके कमांड प्रॉम्प्ट पे ही एक आपका एडिट बॉक्स ओपन हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये नोटपैड, ये जो नोटपैड है ऐसे same to same, exact same to same यहाँ पर ब्लैक विंडो में ओपन हो जाएगा, जहाँ फाइल होंगे आपके, एडिट होंगे, फॉर्मेट होंगे, व्यूज़ होंगे, हेल्प होंगे, ठीक है। ये जो नोटपैड में आपको जो फैसिलिटी मिल रही है वही आपको उसमें मिलेगी, ठीक है, एडिट कमांड पे, ठीक है। यहाँ बस यहाँ पर ब्लैक विंडो में आ जाएगा, वो चीज़ें सब कुछ रहेगी आपको, new, open, save, save as करने का सब कुछ रहेगा, एग्जिट होने का, एडिट करने का सब कुछ उसमें ऑप्शन मिलेगा आपको। लेकिन मैं आपको इसलिए नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरे सिस्टम में जो है वो 64 बिट इंस्टॉल नहीं है, इसीलिए एडिट कमांड सपोर्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। एडिट कमांड का यूज़ करने के लिए आपको एक फ़ाइल होनी चाहिए आपके पास, ठीक है। तो ऑलरेडी आपको पता है कि हम लोग फाइल कैसे क्रिएट करते हैं, कॉपी कौन के कमांड के थ्रू आप फाइल क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। मैं यदि आपने मेरा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा तो आप जाके देख सकते हो फाइल कैसे बनाते हैं। तो मेरे पास यहाँ पर डी ड्राइव में एक न्यू नाम के फोल्डर में एक डेमो नाम का एक नॉट टेक्स्ट फाइल है, जिसके अंदर कंटेन है I was a student of N I T Kurukshetra, ठीक है। तो मैं अभी तो यूज़ नहीं कर पाऊँगा क्योंकि एडिट कमांड मेरा यूज़ हो नहीं रहा है, क्योंकि एडिट कमांड में एक बार ट्राई करके दिखाता हूँ आपको। एडिट लिखना है, ठीक है, मैं बता रहा हूँ ऐसे आपको करना है, आपके सिस्टम में चल जाएगा। यदि thirty two bit thirty thirty two bit का यदि आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम है तो आपको चल जाएगा, ठीक है। तो आपको एडिट लिखना है, स्पेस देना है, फिर आपके फाइल का नाम देना है विथ एक्सटेंशन, ठीक है। आपको क्या लिखना है, मेरा फाइल का नाम है demo dot T X T file है, ठीक है। एडिट लिखना है, आप जैसे इंटर करोगे edit space demo dot T X T X T, ठीक है, आपका जो एक्सटेंशन फाइल है, जैसे इंटर करोगे तो आपके में यदि 32 बीट है आपके सिस्टम में तो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ब्लैक विंडो में आपका एक ओपन हो जाएगा एग्जैक्ट सेम नोटपैड जैसा, ऐसे आपका एग्जैक्ट यहाँ पर ओपन हो जाएगा सेम, ठीक है। और उसमें कंटेंट लिखा हुआ आएगा जो भी आप कंटेंट लिखे होगे पहले से, ठीक है। तो बस बोलने का मतलब ये है मेरा कि आप उसमें एडिट कर सकते हो। जैसे अभी मेरा ये यदि पेज ओपन हो जाता तो वहाँ पर मेरा एन आई टी कुरुक्षेत्र वाला जो अभी मैंने आपको दिखाया, आपको एक एग्जाम्पल, वो ओपन हो जाता है। ये वाली मैंने दिखाया था आपको, ये एग्जैक्ट ओपन हो जाता है ये वाली, ठीक है। जैसे मैं क्लिक करता और उसके ऊपर ये ब्लैक विंडो में यहाँ पर ओपन हो जाता, ठीक है। बस वो ब्लैक विंडो में ओपन होगा कमांड प्रॉम्प्ट पे, ठीक है। उसमें लिखा हुआ क्या, क्या आएगा, I was a student of N I T Kurukshetra, ठीक है, जो आपका कंटेंट होगा। तो आप उसमें कुछ नया एडिट कर सकते हो, ठीक है। जैसे जैसे यहाँ जैसे मैं एडिट कर सकता हूँ, ठीक है। जैसे मैं लिख सकता हूँ वेलकम, वेलकम टू माई, ठीक है, यूट्यूब चैनल, ठीक है, welcome to my YouTube channel, ठीक है। जैसे इसमें जैसे ओपन हुआ आपका, ठीक है। एडिट करने मैंने एडिट कमांड यूज़ किया, उसके बाद ये आपका ब्लैक विंडो में ओपन हो जाता, ठीक है। और ऐसे ही आप इसमें कुछ एडिट कर दे, जैसे मैंने अभी एडिट किया welcome to my YouTube channel, ठीक है, तो उसमें भी बस आएगा सेम आपको ऐसे ही सेव करने के लिए। तो आप यहाँ सेव कर सकते हो, आप यहाँ एडिट कर सकते हो जो करना चाहो, आप यहाँ से एग्जिट हो सकते हो। जैसे मुझे अब मुझे यहाँ से सेव करना है तो सेव क्या करूँगा, यहाँ से सेफस करूँगा तो वो फाइल ऑलरेडी सेव हो जाएगी वहाँ, ठीक है। और, और सेव करने के बाद मैं इसे एग्जिट कर दूँगा तो एग्जिट हो जाएगी। बस यहाँ पर ओपन होगा एक। आप जब भी एग्जिट एडिट कमांड स्पेस देने के बाद demo dot T X T file, उसका जो एक्सटेंशन, उसका नाम और एक्सटेंशन देने के बाद जैसे दो इंटर करोगे ना, तो बस यहाँ पर आपका आपका एक विंडो ओपन हो जाएगा जिसमें फाइल होगा, आपका एडिट होगा, हेल्प होगा, एग्जिट होगा, सब कुछ जैसे नोटपैड में होता है, बस यहाँ पास ओपन हो जाएगा। लेकिन मेरे सिस्टम में वो चीज़ें चल नहीं पाएगी अभी, क्योंकि मेरे में सिक्सटी फोर बीट का ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है, इसीलिए यहाँ सपोर्ट नहीं कर पाएगा एग्जिट कमांड। इसीलिए नोटपैड कमांड के थ्रू भी आप उसको देख सकते हो। जैसे नोटपैड कमांड बना हुआ है आपका, नोटपैड मैं आपको दिखा रहा हूँ दो सेकेंड। जैसे मैं फिर आपको डी चला जाता हूँ, फिर उसके बाद न्यू करके यहाँ मैं जैसे नोटपैड लिखता हूँ, देखिए नोटपैड करने के बाद मैंने क्या लिखा, demo dot T X T, ठीक है, टी एक्स टी जैसे इंटर किया, ये देखिए सेम टू सेम ओपन हो गया, ऐसे ही सेम टू सेम। लेकिन बस वो होगा कि एग्जिट जो आपका एडिट कमांड है उसमें इस कमांड प्रॉम्प्ट का जो ब्लैक विंडो दिख रहा है वहाँ ओपन होगा वो, बस फ़र्क इतना है। बाकी एडिट उसमें भी करना पड़ेगा आपको, एडिट करने के बाद उसको सेव भी आपको ऐसा ही करना पड़ेगा जैसे आप इसमें सेव करते हो, ऐसे सेव करना पड़ेगा आपको। बस बोलने का मतलब ये है एडिट कमांड का मतलब, ठीक है। तो फिलहाल मुझे लगता है कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, और यदि आपको हमारा ये चैनल पसंद आया और हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियोज़ में। तब तक के लिए गुड बाय।